Hello student, today's subject is Mathematics and Mathematics Standard 2. Let's start. Part 2, Let's untie a 10 in order to subtract. Page number 53, Let's untie a 10. इसका मतलब होता है कि जो 10 का हमारा बंच होता है, 10 थिंग्स का बंच होता है, उसको क्या करना है? निकालना, untie करना है उस बंच से जो 10 थिंग्स है, उसमें से कुछ थिंग्स निकालना, order to subtract करने, subtraction करने के लिए. Now, let's read. Every box has 10 pencils. यहां, कितने box है? 3 box है. 1, 2, 3. और हर एक box में कितने pencils है? 10, 10 pencils. इसमें 10 है, इसमें 10 है, और इसमें 10 pencils है. चलो, अभी, यहां क्या लिखा है हम पढ़ते हैं? यहां एक गल दियो, वो क्या बोल रहे है? box में, I want 20 pencils. उसको इस box में से कितने pencils चाहिए? 20 pencils चाहिए. I want 4 pencils. इस गल को कितने pencils चाहिए? 4 pencils चाहिए. I want 25 pencils. इस बाय को कितने pencils चाहिए? 25 pencils चाहिए. How to give them? अभी इने हमें, वो कैसे देंगे? जैसे, फस्ट हमें, एक्जामपल लिखे. यह गल क्या बोल जिए? I want 20 pencils. इस गल को 20 pencils चाहिए. तो इस box में कितने 10 pencils है? तो इस box में 10, इस में 10 और इस में 10. I want 20 pencils. तो इसको 20 pencils कैसे देंगे? यह 10 pencil देंगे और इस box में से 10 pencil देंगे. इसको 20 pencils में जाएंगे. It means that total pencils in 3 boxes, how many? 10, 10, 10. 10 मांचा 10, 10, 2 चा 20, 20 चा 30. Total 30 pencils. और 30 में से total how many pencils? हमने कितने total pencil काउन किये? 30 वी total pencil काउन किये. ठीक है? 30 में से 20 pencils इस girls को दे दी. चलो, इस girls ने अगर ले ली. तो 20 pencils ले ली, यानि 10 प्लस 10, 20. यह 10 और यह 10 ले ली. यह cross कर दी. तो कितने बचे pencil? 10 pencil बचेंगे. यानि इसका मतलब है 30 मांचा 20. कितने बचते हैं? 10. ओके? देखो. 0 में से 0 गे, 0. and 3 माइनस 2, 1. में आंसर इस 10. 30 माइनस 20 is equal to 10. Now, this girl. I want 4 pencils. इस girl को कितनी चाहिए? 4 pencils चाहिए. तो जो यह 10 का box है, इस में से हम कितनी pencil लेगा, untie box करेंगे. ठीक है? इस में से 4 pencils निका लेगे. तो यह 10 है तो इस में से 4 निका लेगे, देखो. 1, 2, 3, 4. इसको 4 pencils दे दी. ओके, कितनी बची अभी? यह 10, यह 10. और इस 10 में से कितने है यह? 1, 2, 3, 4, 5, 6. इसमें 10 ही है, और इसमें 10 ही है. 10 प्लस 10, 10 टूसर 20. और 20 में 6 मिलाओ. चुलो 6 उंगलिया निकालो और अरकाउंट करो. 10 प्लस 10, 20, प्लस 6. कितना हुआ? 26. तो इस गल को 4 pencil देने के बाद, कितने pencil हमारे पास? बचेंगी? 26. तो टोटल pencil 3 box मिलके हमारे पास कितनी है? 30 है. ओके? इस में से यह 4 pencil इसमें को दे दी. यानि 30 में से 4 कम कर दी. तो 30 माइनस 4 करेंगे. ठीक है? This place is 10 place and this place is unit place. तो अभी हम क्या करेंगी? Unit place से while doing the subtraction or addition, always start from the unit place अभी unit place is zero मैंसे कितनी निकालने पड़ेंगे हमें पहले four निकालने पड़ेंगे लेकिन जब subtraction करते तो उपर वाला नमब हमेशा कैसे चाहिए? बिक चाहिए होता है तो यह तो zero small है तो हम इसको big बनेंगे कैसे big बनेंगे? इसको cut करेंगे जैसे कि वैसे उपर लिखेंगे और उसके पीछे one लगा देंगे तो one लगाया है यह नमबर को इसे बना one one है हमने one tens कितना होगा? one tens यह इसका मतलब है यह one हम कहां से लिए? थ्री में से लिए थ्री में से one लिए हैने थ्री tens में से one tens लिए 1 10 से यह 10 लिए ओके तो 3 में से 1 कम हो गया यहां कितने बचेंगे 2 बचेंगे ठीक है तो हमें new number कों से मिले यहां 2 और यहां 10 और यहां 4 अभी सब को मोले 10 में से 4 गया सब लोग निकालो 10 में से 4 निकालो या आप क्या करो 4 के बाद 10 आने तो उंगलिया निकालो तेल के चलो स्टार्ट करो यहां 2 तरह से भी आप कर सकते हो 10 उंगलिया निकालो उसमें 4 उंगलिया बन करो कितने बचेंगे वो देखो या 4 के बाद 10 आने तक गिनो तो instead of taking out the fingers I am going to take them mastic अभी 4 के बाद मैं दूसरी तरह से solve करती हूँ 4 के बाद 10 आने तक मैं उंगलिया निकालती हूँ तो उंगलिया निकालने के बचा मैंने क्या बोला है कि मैं mastic लेती हूँ तो चलो 4 के बाद 5, 6, 7, 8, 9, and 10 तो मैंने कितने mastic लें चलो count करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, and 6 इसका मतलब है 10 में से 4 गए कितने आएं? 6 आएं ओके अभी 2 और यहां कुछ भी है कुछ भी नहीं है यहनि इसका मतलब है 0 है तो 2-0 कितना आएगा? तो यहने किसी भी नमबर से 0-0 नमबर वो ही आता है आएंसर वो ही नमबर आता है तो 26 आएंसर कितना है? 26 के पहले भी हमने यहां से डाइरेक किया तो आएंसर कितना आया था? 26 ही आया था ओके? अभी देखो नेक्स देखेंगे I want 25 पेंसिल इस भाई को कितनी पेंसिल चाहिए? 25 पेंसिल चाहिए इस भॉकस में टेन है इस भॉकस में टेन है और इस भॉकस में टेन है उनी, आंसर 10 10, 2 सह 20 20 सह 30 देख तोटल 30 पेंसिल से ओके? अभी इसको 25 पेंसिल चाहिए इसमें से 10 PLUS 10 10 PLUS 20 कितने होंगी? 20 हो गय यहांण इस बॉकस से 10 दे दिए इस बोक से 10 पेंसिल जी, 20 पेंसिल जी दी, अब इसको 25 चाहिए, 20 के बाद, 21, 22, 23, 24, 25, जी दी 25 पेंसिल जी इसको, इसको 25 पेंसिल जी जी, के बाद हमारे पास कितनी बची, simple way, इस 10 मेंसे 5 पेंसिल जी, ये 10, ये 10 और इस मेंसे 5, तर 10 मेंसे 5 पेंसिल जी जाए, कितनी बची, very good, 5 पेंसिल जी और 10 मेंसे 25 जी जाए, so 5, Now next Rama and Ash Okay What they are talking with each other Listen I have two boxes Rama बोल रहे ही कि मेरे बास two boxes है Each containing ten pencils एने एक box में कितनी pencils है Ten pencils है And five loose pencils और loose pencils कितनी Five I want to give seven of them to my friend उसमें से मुझे Seven pencils मेरे फ्रेंड को देनी है How to do that मैं अभी कैसे करू Let's solve it So let's solve This with activity Okay क्या बुढ रहे है Rama कि मेरे पास two boxes है One or two Each containing Ten और हर एक में Ten pencil का एक बंच है और five loose है देखो Ten pencil का एक बंच है और five loose One, two, three, four, five Next में देखो Ten pencil का एक बंच है और one, two, three, four, five pencils है ऐसे two box है I want to give seven of them to my friend अभी मेरे पास जो दो boxes है उसमें से seven pencils मुझे इसको देनी है इसको देनी है मेरे फ्रेंड को देनी है What to do that अभी वो कैसे करेंगे ओके Yes उस पर आंसर देते है Open one box Yes बोलते है उसमें से one box Open करो You will get ten and five उसमें आपको दस और पाच पेंसिल मिलेंगे That is fifteen loose pencils और उसका मतलब है वो fifteen loose pencils है चलो हम करते है तो अब हम दो box में से एक box क्या करेंगे Untie करेंगे So ये total कितने होगे Fifteen हम ये भी नीचे रख देते है This ten का one bunch But plus this loose five Total fifteen So now what Yes is saying Count seven of them To give to your friend अभी Yes रमा को क्या बता रहा वो उसमें से seven count करो अपने friend को देने के लिए चलो हम भी इस fifteen pencil में से Seven count करके हम friend को देने के लिए One Two Three Four Four Five Six And Seven Okay So total हमारे पास कितने pencils थी Fifteen pencils थी उसमें से हमने क्या किया Seven pencils किसको दे दी Friend को दे दी चलो seven निकल गी अभी हमारे पास कितने बची Eight One Two Three Four Five Six Seven Eight यह eight pencil बची और हमारा एक box है उस box में हमारे कितने pencils है देखो यह Five pencils लूज और यह Ten का एक बच्च तो चलो अभी हम यह काउन करते है This ten Plus this five Ten plus five Very good Ten plus five Fifteen और fifteen में अभी eight मिलाएंगे Fifteen के बाद Eight मिलो Fifteen Sixteen Seventeen Eighteen Nineteen Twenty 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 इस तरह हमने रमा का प्रॉब्लेम है स्वाल किया ओके Let's take next Fifteen is equal to One ten's five units Means All of you know This place is unit's place And this place is ten's place So five units and one ten's One ten's mean Ten One zero Ten And five units means five loose Okay See here This five loose Let's untie one ten Abhi जो हमें क्या करना है जो यह one ten है उसको untie करना है इने Separate करना है देखो इसको हमने Separate किया One Two Three Four Five Six Seven Eight Nineteen And this five So total कितने हुए Fifteen Units Total How many units Fifteen Units One Ten And five units Equal to Fifteen Units Now see next Thirty-two is equal to Thirty-two में same Two is on units place And three is on tens place तो three tens and two units Three tens means thirty Ten plus ten plus ten And two loose Yarni two units Let's untie one ten अभी इस में से जो one ten है उसको हम क्या करेंगे Untie करेंगे Yarni separate करेंगे देखो इस इस में से Three tens है Three tens में से One ten हमने लिया और उसको हमने Separate किया और इसमें Two units से मिला दे कितने हुआ Ten plus two Twelve Yarni कितने units हो है Twelve units हो है और two tens होगे Okay अभी next देखो Three tens plus two units Is equal to Two tens twelve units हम ऐसे भी बोल सकते हैं So Page number 53 Is completed So let's start next page Next page शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ Subtraction के उधारन बता रहे हूँ जैसे यहां लिका है 13 minus 6 और 63 minus 6 Okay हमने यह दो एक्जामपल लिए तो अभी हम इसको solve करते हैं हम इस दो तरीके से solve कर सकते हैं जैसे 13 में से 6 निकालने के लिए 6 के बाद 13 आने तक हम fingers निकालेंगे Okay तो instead of taking out the fingers में क्या करी हूँ मैं आस्टिक्स ले रहे हूँ Imagine it यह fingers है आप सबको fingers निकालने हैं So 6 के बाद 7 8 9 10 11 12 13 हमने क्या क्या 6 के बाद fingers निकाले 6 के बाद कहां तक finger निकाले 13 है निकाल 6 के बाद 7, 8, 9 10, 11, 12, 13 कितने fingers निकले हमारे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 कितने fingers निकले 7 fingers निकले So answer is कितना 7 13-6 answer कितना आता है 7 आता है 3, 3-6 6 के बाद 63 निकालना possible है नहीं है तो यह क्या था छोटा नंबर था 13 6 के आसपास थी था इसलिए हमने मैस्टिक्स निकाले लेकिन यहा possible नहीं है तो यह हम कैसे solve करेंगे 63-6 यह कैसे solve करेंगे हम क्या करेंगे 6 6 उंग्लिया निकालेंगे यहां क्या किया था हमने 6 के बाद 13 आने तक उंग्लिया निकाली थी और कितनी उंग्लिया निकाली थी वो count किया और यहां answer निकाली लेकिन यह 63 भी गए तो हम कैसे करेंगे हम सिर्फ 6 उंग्लिया निकालेंगे तो चलो, सब लोग 6 उंगलिया निकालो, अभी 63-6, तो हमने कितनी fingers निकाले, 6 finger निकाले, अभी हम क्या करेंगे, 63 से reverse counting करेंगे, चलो, और एक एक उंगली बन करते जाएंगे, चलो एक एक उंगली बन करो, 63, 62, 61, 60, 59, 58, 58 आने तक हमारी उंगलिया बन हो गई, 58 के बाद कौन सा reverse निकाल आता है, 57, so answer is, 57, 37, अभी हम और एक नहीं उधारन लेते, और अच्छे तरीके से आपको समझ मेंगे, 30-9, यहाँ देखो, 30 और 9 में बहुत अंतर है, इसलिए हम क्या करेंगे, 9 उंगलिया निकालेंगे, ओके, 41 अमने 9 उंगलिया, अभी एक एक उंगली आपको क्या करने है, बन करते जाने ह 30 से काउंट करगे, चलो कब बन करो, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 22 तक हमारी सक उंगलिया बन हो गई, हमने क्या क्या था, रिवर्स काउंटिंग किया था, अभी 22 के बाद कौन सा रिवर्स नमबर आता है, very good, 21, हमार आंसर कितना है, 30 माइनस 9, 21, 21, now let's start the page number 54, subtraction, by untying or boring or opening outer tail, हमें क्या करना है, subtraction करना है, यहां कुछ एक्जाम्पल दिया है, वो हम सॉल करते, 22 minus 7, अभी 22 minus 7, so I am going to teach you this by simple method, let's start, so 22 minus 7, so first method is, which is small number 7 and big number is 22, so what to do, we are going to count reverse number, okay, so let's take out the small number, fingers, instead of taking out the fingers, I have taken ice cream stick, 7 ice cream stick, so 22 minus 7, so you have to count reverse number from 22, okay, so count the reverse number, 22, 21, 20, 19, 18, 17 and 16, so here we count till 16, so answer is 16, 15, then reverse number, 16 के बाद, reverse number कौन सा आएगा, 15, so answer is 15, in this way, you can solve it, now next way, I am going to tell you, okay, so 22 minus 7, while doing the addition or subtraction, we are going to do from the units place, okay, so, कभी भी subtraction करने के लिए, जो उपर वाला number होता है, वो कैसे होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, और नीचे वाला नंबर चोटा होना चाहिए, लेकिन, अपन नंबर is small here, and down number is here, big, so what to do, we have to make it big, जैसे हम पहली क्या करेंगे, इस 2 को कट कर देंगे, और फिर से उपर, 2 लिखेंगे, और उसके पहले 1 लगा देंगे, यह big number बन गया और यह 1 हमने कहां से लिया? 2 में से लिया अभी इस 2 में से हमने यह 1 number लिया, तो 2 में से 1 कम हो जाएगा तो 2 में से 1 कम हो गया तो यहां कितना आएगा 2 minus 1, 1, 1 आए जाएगा तो अभी हमें new number क्या मिला? 1 यहां 12 minus 7 ऐसे नमबर मिला ठीक है अभी 12-7 कीजिए 12 में से 7 निकाल सकते हैं तो चलो निकालिये 12 में से 7 simple में 7 के बाद 12 आने तक उंगलिया निकालिये चलो टेक आउट डफिंगर 7 के बाद 12 आने तक 7 के बाद 8 9 10 11 and 12 how many? 1, 2, 3, 4, 5 कितने आए? 5 आए so well minus 7 कितने आता है? 5 और ये 1 में से यहां कुछ भी है? नहीं है तो 1 के 1 लिखेंगे यहने answer is 15 तो answer is 15 okay? देखो same book में इसी तरह से solve करके दिया है next 30 minus 9 so take out 9 fingers so we are going to do it instead of taking out the fingers I am going to show you the ice cream sticks 9 okay? imagine it these are fingers okay but you have to take out the fingers 9 fingers so 30 minus 9 करने तो हम क्या करेंगे? reverse number count करेंगे आप एक-एक finger बन करते जाना है okay so 30 से हम reverse number count करेंगे 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22 तक हमने fingers बन करने के बाद यहां कुन सा reverse number आएगा? 22 के बाद कुन सा reverse number आता है? 21 so answer is 21, 30 minus 9, 21 okay? अब ही second बेसे हम यह solve करते हैं थर्टी माइनस नाइन हमने इस से लिख लिए अंगल डिजिट नंबर है हम निकाले का यूनिट प्लेस पर लिए अभी देखो जिरो से नाइन कभी जिरो से नहीं निकालने आते हैं क्योंकि हमेशा यह रूल याद रोखो कि जब सब्ट्रेक्शन करते हैं तो जो उपर वाला नंबर होता है वो हमेशा कैसे होना है बीग होना है तो हम क्या करेंगे इसको बीग बनेंगे कैसे बीग बनेंगे सिम्पल वे इस नंबर को हम कट करेंगे और जैसे के वैसे पहले उपर लिख लेंगे और इसको बीग बनाने के लिए उसके पीछे वन लगा देंगे लगा दिया वन लेकिन हम ये वन हमने कहां से लिया इस थ्री से लिया अभी इस थ्री से ये वन लिया इसका मतलब है इसस बन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा तो 3 में से बन गया यहां कितने बचेंगे 2 बचेंगे, ओके अभी हम solve करते हैं हमें क्या मिला 2 tests और 10 units तो अभी 10 minus 9 10 में से 9 गये कितना मिल जेगा, 9 गये कितना मिलेगा, 10 में से 9 गये 1 और 2, यहां कुछ भी है नहीं है तो 2 जैसे के वैसे So, answer is 21 So, अभी next is 63 minus 6 So, आपको क्या करना है 6 fingers निकाले Okay, take out the 6 fingers 1 2 3, 4 5 and 6 6 fingers निकाले अभी हमें क्या करना है 63 में से 6 निकाले तो चुल एक एक finger बंग करती जाहिए और reverse number count करती जाहिए 63 में से 6 निकालने तो 6 reverse number 63 62 61 60 59 58 So, answer is 58 के बाल कौन सा reverse number आता है 57 So, answer is 57 So, this problem we are going to solve in this way 63 minus 6 Okay So, again 3 is on unit place और 6 is on 10 place and this 6 is on unit place So, while doing the subtraction अब number should be always big तो 3 में से 6 नहीं जाएंगे तो हमें इस 3 कैसे small है तो उपर वाला number हमेशे big चाहिए तो हम क्या करेंगे इसको big बनेंगे कैसे big बनेंगे? इसको cut करेंगे जैसे के वैसे लिखेंगे उपर और उसके पीछे one लगा देंगे तो क्या हो गया number big बन गया कुंसा बन गया? 13 बन गया लेकिन हमने ये one कहां से लिया? इस 6 में से लिया तो इस में से हमें one कम करना पड़ेगा तो इस में से cut कर दिया और 6 में से बन गया 5 आगे अभी 13 माइनस 6 करना है अभी new number कैसे उपर कौन सा मिला? मैं 13 अभी 13 में से 6 जाएंगे तो 13 में से 6 गए तो अभी हम simple way मैं आपको बता रही हूँ 6 के बाद 13 आने तो उंगलिया निकालिये ठीक है? चलो, let's start तो 6 के बाद 13 आने तो उंगलिया निकालेंगे हम तो उंगलिया निकालने के बज़ा मैंने क्या लिए है? आइस क्रिम स्टिक तो 6 के बाद 7, 13 आने तक बोलना है मैं 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13 हो गए 13 तो कितनी हमने उंगलिया निकाली? 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 तो 13-6 कितना आता है? 7 आता है और 5 मैंसे यहां कुछ भी नहीं है कुछ भी ही नहीं, इसका मतलब पर 0 है तो 5 मैंसे 0 गए, कितना आएगा? 5 यह आएगा तो आंसर इस 57 तो वी आ गए निक्स्ट अंटै और बारो और ओपन आउटर 10 and subtract 23 minus 5, let's start So, we are going to solve in this way 10 plus units plus 23 minus 5 So, this 3 is small and 5 is big So, while doing the subtraction, अपनूमर शुद भी अपनूमर शुद भी बिग So, we are going to make it big इस 3 को कट करेंगे और जैसे के वैसे उपर लिखेंगे और उसके पीछे 1 लगाएंगे तो बिग नमबर बन गया, 13 बन गया लेकिन ये 1 कहां से लिए हमने 2 में से लिया तो 2 10s 2 10s 2 10s में से 1 10s हमने का लिया, यहां लिया ठीक है? तो 2 10s में से 1 10 कम हो गया तो 2 में से 1 गया, कितना बचा? 1 बचा यहां 1 तो new number हमें कैसे मिला? 1 अब यह देखो 10s place, unit place 10s place पर कौन सा नमबर मिला? 1 और unit place पर कितनी unit से? 13 और फिर minus 5 ओके? Say like this तो देखो यहां 1 13 और यहां क्या लिखना है? 5 लिखने है missing की जगा देखो यह 5 लिखना है अभी हम यह solve करेंगी इनोंने यहां का 1 जैसे कि यहां solve करके रखा है अभी 13 में से 5 गये 13 में से हमे 5 निकालना है ओके? तो मैंने simple में आपको बताए 5 के बाद 13 आने तक हमें क्या निकारनी है उंगलिया निकालने So take out the fingers till 30 Instead of taking out the fingers I am going to take out the mask ice cream sticks So 5 के बाद 13 आने तक ice cream sticks निकाल रही यहने आप fingers निकाल 5 के बाद 6 7 8 9 10 11 12 and 13 Okay तो 5 के बाद 13 आने तक हम आपने क्या निकाली? fingers निकाली कितने fingers निकाली? 5 के बाद 13 आने तक 1 2 3 4 5 6 7 1 और 8 8 आपने fingers निकाली? तो answer is here 8 So, 13 minus 5 is 8 और 1 1 में से या कुछ भी नहीं है ने 1 जैसे के बाई से So, 18 answer is 18 यहां हम क्याली केंगे 13 minus 5 कितना या? तो हम यहां क्याली केंगे 8 Okay Next is 25 minus 8 चलो हम copy पर solve करते ही example 25 minus 8 Okay 10th place unit place 25 minus 8 And this number is small So, we have to make it big cut as it is यहां 1 लिकेंगे This one where from we have to 2 10th में से 1 लिया 2 10th में से 1 10th गया तो कितना बचा यहां? 1 यह बचा तो हमें new number कुछ सा मिला? देखो 10th place per 1 यहां पहले से लिका है 10th place per 1 और 59 units place तो हम यहां कितना लिकेंगे? 1, 5, 15 लिकेंगे Okay And next देखो यहां unit place per 1 and 15 1 and 15 And unit place per यहां कुछ सा minus कितना करना है? 8 करना है तो हम यहां कितना करेंगे? minus 8 15 minus 8 15 minus 8 So, what do we have to do? 8 के बाद 15 आने तक आपको क्या करना है? फिंगर्स निकाल लिकेंगे 8 के बाद 59 आने तक हम फिंगर्स निकालते हैं 8 के बाद 9 10 11 12 13 14 And 15 8 के बाद 59 आने तक हमने फिंगर्स निकाले कितनी फिंगर्स निकाल लिए हमारी 1 2 3 4 5 6 7 So, 15 minus 8 कितना होता है? 7 होता है और 1 जैसे के 2 So, answer is 17 So, बाद मैच करो, यहां भी 17 है, यहां भी 17 है Now, let's start next 37 minus 9 We have to do it Okay This is 10th place This is unit place 37 minus 9 Okay So, अब अब नमबर शुद भी बाद बाद So, we are going to make it big Cut this number right as it is And place 1 here So, 17 Big number बना But, where we have taken this 1 From this 3 3 10 मैं से हमने 1 लिया यहने 1 10 लिये So, 3 10 मैं से 1 10 गये कितने बचे यहां? 2 10 यहां कितना आएगा? 2 आएगा तो हमें new number कौन सा मिला? कैसे मिला? 10th place This is unit place यहां 2 Unit 17 Minus यहां 9 Okay So, यहां देखो हम यहां देखो, यहां यहां लिखेंगे चीके? क्या मिला हमे? 2 10 17 and 9 Okay देखो 2 10 17 and 9 अभी हमें 17 में से 9 minus करने हैं So, लेट्स काउंट अप्टर 9 तिल 17 9 के बाद 17 आने तक आप क्या करोगे? फिंगर्स निकालोगी Okay So, instead of taking out the fingers I am going to use the mastix Okay Let's start 9 के बाद 10 11 12 13 14 15 16 and 17 तो चलो 9 के बाद हमने क्या क्या? 17 आने तक फिंगर्स निकाले Okay कितने fingers निकले हमारे Let's count 9 के बाद 17 आने तक हमने fingers निकाले तो कितने fingers निकाले? चलो count करो fingers 1 2 3 4 5 6 7 8 8 fingers निकाले इसका मतले 17 minus 9 8 2 यहा कुछ है? नहीं है तो means यहाँ 0 है तो किसी भी number में से 0 minus हुआ answer क्या आता है? वही number आता है तो 2 में से 0 गया 2 answer so answer is 28 now let's see this now next let us present the subtraction 35 minus 17 as shown भी लोग यहाँ हमें 35 minus 17 की subtraction करके दिखाए दिखो 10th place unit place 35 minus 17 तो start from the unit place 5 small so we have to cut it right as it is यहाँ 1 लिखाए यह 1 कहां से लिए? इस 10th से लिए तो 3 10th में से 1 कम हो जाएगा इतने बचिए 2 10th तो नया number कोई सा मिला है? 2 10th 15 units और यहाँ 1 10th और 7 units अभी हमें क्या करना है? 15 में से 7 निकालने है तो हम क्या करेंगे? 7 के बाद 15 आने तक क्या करेंगे? उंगलिया निकालेंगे तो चलो 7 के बाद 15 आने तक उंगलिया निकालते है 11, 12, 13, 14 and 15 ओके? तो हमने क्या की? 7 के बाद 15 आने तक उंगलिया निकाली कितने उंगलिया निकाली काउंट करो? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 कितने उंगलिया निकाली? 8 उंगलिया निकाली So, answer is here 8 15 माइनस 7 इस 8 और 2 माइनस 1 So, what are you? 1 इस तरह हमारा नांसर 18 निकला इस तरह हमने पेज नमबर 54 कम लिक क्या लेकिन हमेशा याद रखिए जब हम यूनिट्स प्लेस पर नमबर लिखते है सब्ट्रेक्शन करो या एडिशन करो जब नमबर हम सब्ट्रेक्शन और एडिशन के लिए देते है तो जो यह हम यूनिट्स प्लेस पर जो हम नमबर लिखते है वो हमेशा यहां का जो नमबर होता है यूनिट्स प्लेस वाला नमबर यह नाइन के उपर कभी नहीं होता जिरो से लेकर नाइन तक ही यहां हम यूनिट्स पर नमबर लिख सकते है ओके अब यहां बोलोगे मैडम यहां तो ट्वेल, टेन, नाइन से उपर लिखे यह कब आते हैं? जब हम प्रॉब्लेम सॉल करते है और जब हम बोरो करते है हम सब्ट्रेक्शन करने के लिए हम यह बोरो करना पड़ता है टेन से तब वो यूनिट्स प्लेस वाला नमबर बढ़ जाता है ओके? Now, next page number is page number 55 Let's start Subtract by untying or boring or opening outer tail So, first 40 minus 11 Okay So, always While doing the addition or subtraction Start from the unit space 0 and 1 So, 0 minus 1 So, 0 is small so we have to make it big so cut it right as it is और उसके पहले क्या लगाना 1 लगाना so 10 उसा नमबर बना 10 बना this one where we have taken from this 4, 4 10s में से हमने 110 लेगे 10 में से कम हो जाएंगे 4 में से 110 कम हो गया 4 10s में से 110 कम हो गया 4 minus 1 3 so new value we get 3 10s and 10 units 1 10s and 1 unit so 10 minus 1 सबको आता है है 10 में से बन गया 9 9 3 minus 1 3 उंगलिया निकालो 1 बन कर दो 2 आए answer is 29 now next 67 minus 29 so same cut 7 right as it is and right here 1 this one we have taken from 6 10s से so यहां से 1 कम हो जाएगा 6 minus 1 5 so 5 10s 17 units अभी 17 में से हमें 9 minus करने है okay so हम क्या करेंगे 9 के बाद 17 आने तक count करेंगे 9 के बाद 17 आने तक उंगलिया निकालो 9 के बाद 17 आने तक उंगलिया निकालो 9 के बाद 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, and 17 कितने हमने हमने उंगलिया निकाली 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 so 17 minus 9 कितना होता है 8 and 5 minus 2 5 minus 2 5 में से 2 उंगलिया बन करो 5 उंगलिया निकालो 3 उंगलिया बन करो 3 so answer is 38 now next same got to write as it is और इसके पिछे बन लगा this one where we are taken from this 9 so got this 9 9 minus 1 8 so 12 minus 3 12 में से 3 निकालना है so 12 minus 3 3 के बाद 12 आने तक उंगलिया निकालो 3 के बाद 4 5 6 7 8 9 10 11 and 12 कितने उंगलिया निकाली हमने 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 ok ok so 12 minus 3 9 and 8 minus 5 8 में से 5 निकालो 8 minus 5 3 so answer is 39 9 9 9 now do the next 17 minus 9 यह 17 minus 9 कितने आए हमारे 8 आए तो आप यह करके दिखा था आप करके देखो 17 9 के बाद 79 तक उंगलिया निकालो कितने उंगलिया निकालती है 8 so answer is 8 so next is 30 minus 12 so 30 minus 12 so same cut the 0 write as it is here and place 1 here तो big number बन गया 10 बन गया यह 1 कहां से लिए इस 3 10 से 1 10 लिए हमने 3 में से 1 कम हो जाएगा तो कितने बेचेंगे 2 10 so 10 minus 2 10 में से 2 उंगलिया बन करो कितने बचेंगे 8 10 minus 2 8 और 2 में से बन गया 1 so answer is 18 so 13 minus 12 answer is 18 1 at 18 okay now next 51 minus 18 51 minus 18 cut it right here right here as it is then 1 place करोया यह 1 कहां से लिए हमने 10s place लिए 1 4 से sorry 5 से लिए 5 में से 5 10 में से 1 कम हो जाएगा कितने होगा 4 10s 11 minus 8 so 8 के बाद 11 आने तो 11 आने तो उंगल्या निकल 8 के बाद 9 10 and 11 कितने आये 3 so 11 minus 8 3 and 4 minus 1 सब को आते है 4 minus 1 3 तो आंसर इस 33 so 51 minus 18 33 next is 46 minus 17 46 minus 17 cut 6 8 आती इस place 1 1 यहां से कम होगा यहां 3 होगे 16 में से 7 निकलने 7 के बाद 16 आने तक कुमल्या निकलो 7 के बाद 8 9 10 11 12 13 14 15 and 16 तो कितने उंगल्या निकली है हमारे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 कितने निकली 9 16 minus 7 कितना होता है 9 and 3 minus 1 सब को आते है 2 so answer is 29 46 minus 17 29 next is 83 minus 59 83 minus 59 ok 3 3 minus 9 4 and 7 minus 5 itना हैंगे 2 answer is 24 4 so 83 minus 59 29 is 24 next is 74 minus 25 74 minus 25 cut it cut it right as it is उसके पीचे बन लगा दो नमबर बिग बन गया 14 मन गया क्योंकि यह 4 small है 5 big है तो हम बन कब लगाते हैं यह नमबर बिग कब करते हैं यह नमबर स्मॉल होता है तब नीचे वाले नमबर से यह उपर वाला नमबर जब स्मॉल होता है तब so यह 1 कहां से लिए हमने 7 में से लिया तो 7 में 7 कम हो जाएगा यहां कितना हैगा 6 so 14 minus 5 so 5 14 में से में 5 निकाल लाए तो हम क्या करेंगे 5 के बाद 14 आने तक हम क्या करेंगे fingers निकालेंगे 5 के बाद 6 7 8 9 10 11 12 13 and 14 5 के बाद 14 आने तक हमने उंगलिया निकाली कितने उंगलिया निकाली 1 2 3 4 5 6 7 8 9 14 minus 5 कितने होते हैं 9 होते हैं और 6 में से 2 गया 6 में से 2 निकालो जल्दी very good 4 तो answer is 49 so 74 minus 25 49 so next is बावना है ज़टर 27 of 43 trees how many does she still have to water इने बावना ने क्या किया 43 में से 27 तो इसको क्या किया पानी दिया उसको और कितने trees को पानी देना बाके इसले हम क्या करेंगे subtraction करेंगे total trees कितने थे 43 इसमें से कितने trees को पानी देया 27 watered trees trees to be watered कितने trees को water देना यह हमने निकाला तो इससे 3 minus 7 3 small इसमें से 7 ने जाएंगे इसके लिए हमने उसका क्या क्या 3 जैसे क्या वैसे लिखे लिखे उसके पीछे 1 लिखे 13 क्या और यह 1 10 कहा से लिया 4 में से लिया 4 में से 1 कम हो जागे यहां क्या लिखेंगे 3 लिखेंगे अभी 13 minus 7 6 आ गया करके देखो और 3 minus 2 1 आ गया trees to be water कितना हो गया 60 चलो अभी हम next solve करते next in a mathematical grid 17 counters are placed of which 42 are green and others are red how many red ones are there mathematical grid है उसमें 70 counters है यहने 70 ऐसे square निकाल है चोटे चोटे placed of which उसमें से 42 कैसे green color किये है और बाकी की कौन से red color किये है तो how many red ones are there तो red वहा कितने है हमें निकाल है तो 70 में से 42 कौन से green है बचे होंगे red color किये तो हमें 17 में से 42 minus करने पड़ेंगे so this is called mathematical grids okay so 70 total counters और 42 green counters so 70 में से 42 निकालेंगे तो red counter मिलेंगे चलो लेट स्टार्ट this is unit place this is 10 place so unit place पर कितना है 0 तो while doing the subtraction up number should be always big तो यह कौन से 0 है 0 चोटा है 2 बड़ा है तो 0 को हम क्या आ में क्या करना पड़ेगा इसको big बनाना पड़ेगा तो कैसे बनाएंगे 0 as it is उपर रखेंगे और उसके पहले 1 लगा देंगे उसके पहले 1 लगा देंगे तो 0 as it is लिखा उसके पीछे बड़ लगा या निए big number बन गया और यह 0 को हम cut करेंगे यह 1 कहां से लिया 7 में से लिया तो 7 में से बनाएं कम हो जाएगा 7 में से बनाएंगे कितने बचेंगे 6 ओके अभी आपको क्या करना है this is 6 तो आपको क्या करना है 10 में से 2 माइनस करना है 10 में से 2 निकाल गए कितने होंगे 10 उंगलिया निकालो इसमें से 2 बंद करो, very good, 8, तो 10-2, 8, and this 6, 6-4, 6 में से 4 निकालो, या आप क्या करोगे, 6 उंगलिया निकालोगे, उसके 4 उंगलिया बंद करोगे, आप ऐसे भी कर सकते हो, या 4 के बाद 6 आने तक count करो, चलो 4 के बाद 6 आने तक, 4 के बाद 5 and 6, कितनी उंगलिया निकाली आप ली? 2 उंगलिया निकाली आप ली, very good, तो आंसर इस 2, आंसर इस 2, so 28 ग्रेड काउंटर, ग्रेड काउंटर कितने है, 28, next, स्वरा है 92 बीट्स, स्वरा के पास कितनी बीट्स है, 92, शी ग्यो रवी परी, 59 आप देम, उसने उसमें से परी को कितने दिये? 59 बीट्स दे, किसमें से? 92 बीट्स में से 59 बीट्स किसको दिये? परी को दिये, how many does she have now? अभी उसके पास कितने बचे? उसके बीट्स क्या होगे? very good, कम होगे, तो हमें क्या करना पड़ेगा? सब्ट्रेक्शन करने पड़ेगे, 92 में से 59 बीट्स निकालने पड़ेंगे, तभी उसके पास कितने बीट्स बचे है? वो निकलेंगे, चलो, let's do. So, 92 बीट्स विट्स स्वरा, स्वरा के पास कितने बीट्स है? 92, 59 बीट्स दियो टु परी, स्वरा के पास कितने बीट्स है ये निकालने के लिए हमें क्या करेंगे? 92 माइनस 59. So, चलो, let's start, हम वाइल दुएंगे सब्ट्रेक्शन और अड़ीशन स्विट्स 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 अभी 2 में से 9 निकालेंगे, तो लेकिन 2 नमबर कैसे small है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? उसको big बनाना पड़ेगा. कैसे big बनाएंगे? हम 2 को cut करेंगे, जैसे के वैसे उपर लेकेंगे, और उसके पीछे 1 लगा देंगे. तो big बना कौँसा नमबर बना? 12 बना, लेकिन ये 1. 1 कहां से लिए हमने? 9 में से लिए. तो 9 में से 1 कम हो जाएंगे, 9 में से 1 गया, या 8. ठीक है? अभी हमने देखो, 1 लिए, 1 लिए हैने, 9 में से 1 टेंस लिए. तो 1 टेंस, यहने 10, प्लस से 2, ऐसे 12 होगे. समझ मेहार आपको? अभी 12 में से हम 9 निकाले लेंगे. तो 12 में से 9 निकालने के लिए आप क्या करोगे? 9 के बाद 12 आने तक आप क्या करो? फिंगर्स निकाले. You have to take out the fingers. Okay? So, 9 के बाद 10, 11, and 12. आपके कितने fingers निकले? 1, 2, 3. Okay? 3 fingers निकले. So, means 12 minus 9 कितना होता है? 3. Then 8 में से 5 निकलो. 8 में से 5 हैं. Same, 5 के बाद 8 आने तक fingers निकलो. 5 के बाद 6, 7, and 8. कितने fingers निकले? 3. So, 8 minus 5, 3. So, answer is 33. 33 bits with swara नो. अभी swara के पास कितने bits बचे? 33 bits. Now, next is for Diwali. Diwali के लिए, I made 67 currencies. I ने कितनी currencies बनाए? 67 बनाए. And 48 अनर्साज. और अनर्सा कितने बनाए? 48 बनाए. By how many is number of anarchas less than that of currency? अभी बताओ. यहां क्या पूचा है? कितने number of anarchas कम है? किस से? करणजी से. हमें ऐसे पूचाए. अब यहां देखो. करणजी कितनी बनाए? 67 बनाए. और अनर्साज कितनी बनाए? 48 बनाए. तो क्या ज़्यादा बनाए? करणजी ज़्यादा बनाए. करणजी ज़्यादा बनाए. 67 ज़्यादा होते हैं. 48 कम होते हैं. करंजी ज्यादा बनाए और अनर सा कम बनाए लेकिन अनर से कितने कम बनाए करंजी से अनर से कितने कम बनाए ये निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा 67 में से 48 माइनस करेंगे यह जितने बचेंगे उतने क्या हमाए क्या पता चलेगा कि इतने अनर्स्हे हमने कम बनाए ठीक है so total करंजी कितने है 67 औरन तंस कितने है 48 67 माइनस 48 करेंगे ओके तो हम 7 में से 8 निकालेंगे पहले, when we are going to do the addition or subtraction, always start from the unit space, तो 7 में से हम क्या निकालेंगे, 8 निकालेंगे पहले, so 7 is small, और 8 is big, तो हम क्या करेंगे, 7 को क्या करेंगे, हम big बनाएंगे, कैसे big बनाएंगे, हम 7 को यहां cut करेंगे, 7 जैसे के ऐसे उपर लिकेंगे, उसके पिछे 1 लगा देंगे, हम यहां 1 टेंस लिया है, कहां से लिए हैं, 6 टेंस में से लिए, तो 6 में से क्या होगा, 1 कम हो जाएगा, 6 में से 1 कम हो गया, तो कितने बचे, 5 बचे, अभी हमें new number क्या मिला, 17 माइनस 8 यहां, और 5 माइनस 4 यहां, ओके, तो अभी चलो, हम माइनस करते हैं, 17 माइनस 8, अभी 17 में से 8 निकालना है, तो हम simple में आपको बताती, 8 के बाद 17 आने तक फिंगर निकालो, चलो, let's start the fingers, instead of taking out the fingers, मैं क्या कर रही हूं, मैं स्टिक्स ले रही हूं, तो 8 के बाद, हम 17 आने तक, मैं फिंगर निकालेंगे, 8 के बाद 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, and 17, हमने कितनी, मैं स्टिक्स निकाली, चलो, count करते हैं, कितनी निकाली हमने मैं स्टिक्स, 8 के बाद 17 आने तक, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, कितनी निकाली, total 9, तो 17 मैंस 8, कितना होता है, 17 मैंस 8, 9, ओके, अभी 5 मैंस पर सब कह आता है, 5 मैंस से 4 गए, कितना आता है, 1 आता है, तो अंसर कितना है, 19, अंसर हमारा कितना है, 19, यानि, अनर्सा, लेजद्यान करंजी, कितना है, 19, यानि, 19 कम है, क्या कम है, अनर्सा कम है, किस से, करंजी से, 19, अनर्सा कम है, चलो, of the 81 students took part 81 में से कितने student ने भाग लिया 78 student ने भाग लिया students took part okay how many student did not take part और कितने students ने उसमें part नहीं लिया annual function में हमें वो निकाल ला है तो करिसे पता चलेगा total students कितने है जिला परिश्व स्कूल में 81 है 81 में से 78 student ने participate किया तो 81 में से 78 जब हम minus करेंगे तभी हमें पता चलेगा कितने student ने annual gathering में part नहीं लिया so इन जिला परिश्व स्कूल हमें total students 81 total students 78 students took part 81 में से 78 student ने so gathering में annual gathering में पार्टिसिपेट किया तो कितने student ने participate नहीं है ने कितने student में part नहीं लिया तो हम कैसे पता चलेगा 81 से 78 हम जब minus करेंगी तब तो चलो अभी 1 और 8 1 में से 8 निकलेंगे 1 है small है और 8 है big है तो 1 में से 8 निकलेंगे का नहीं so what we have to do we have to make it big 1 को big बनाएंगे 1 को cut करेंगे जैसे के वैसे उपर लिखेंगे और इसके पीछे 1 लगा देंगे ठीक है कुन सब बिंगों नमबर बना 11 लेकिन है 1 कहां से लिए 1 है नहीं हमने ले 8 से लिए 8 टेंस से 1 टेंस लिए 1 टेंस मीन्स 10 तो ये 1 टेंस ये 10 प्लस दिस 1 कितना होगा 11 होगा ऐसे ध्यान में रिखा अभी ये 1 टेंस कहां से ले 8 टेंस से ले यहां हमने बॉरो किये तो यहां से 1 कम हो जाएगा 8 में से 1 टेंस कम होगे कितने बचे 7 टेंस ठीक है अभी new number हमें कोंसा मिला 7, 10 and 11 units तो चलो 11 में से अभी हम 8 निकालते क्या करना है 8 के बाद 11 आने तक आपको उंगलिया निकालने you have to take out the fingers okay I am going to take the mastix 8 के बाद 9 10 and 11 8 के बाद 11 आने तक हमने fingers निकाले कितने fingers निकले 8 के बाद 11 आने तक 1, 2, 3 so a1 minus 8 कितना हुआ 3 और 7 में से 7 गे कितने बचे 0 so answer कितना है 3 3 students did not take part these students ने part नहीं लिया in your function में okay इस तरह हमारा lesson let's untie a 10 in order to subscribe page number 53 to page number 55 is completed like, share and subscribe my channel thank you to I आने धा धुए यझे तक हम थे पाद को आपत कर रह से दो आने धा बाद बद्ट